हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन, ठीक है। तो और आपको मैं बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सारे books and e books available हैं, ठीक है। उसको लेने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। तो ये जो बुक्स अवेलेबल है ना, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा because ये डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड है। लाइक आपका एमसीक्यू बुक्स हो गए, सैंपल पेपर बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको ये बुक्स मिलेंगे, तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो आप सिंपल फॉर्म फिलअप करें, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। चलें, तो आज की वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 9, that is ray optics and optical instrument. उसमें हम देखने वाले हैं क्या, lens maker formula, ठीक है। मतलब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला भी यहां पर डिराइव होगा और इसका डेरिवेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलो, तो क्या होता है lens maker formula, ठीक है, मेरी बात को सुनना ध्यान से, है ना, मैं डिराइव करने जा रहा हूं, ठीक है। देखो lens maker formula, वैसे तो ये फॉर्मूला होता है one upon F is equal to refractive index of material of lens with respect to surrounding minus 1 into 1 upon R1 minus 1 upon R2, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है lens maker formula, मैं उसको डिराइव करूंगा अभी, है ना, लेकिन मेरी बात को सुनो। ये जो हम कहते हैं ना कि कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्केव लेंस है, तो जैसे मैंने कहा कि मान लो कॉन्वेक्स लेंस है, तो कॉन्वेक्स लेंस में हम कहते हैं अगर डबल कॉन्वेक्स की बात करें तो यहां पर इसका रेडियस और इसका रेडियस जरूरी नहीं है कि सेम हो, है ना। हो सकता है कि दोनों का रेडियस डिफर कर रहा हो। भाई अगर मान लो मैंने डायग्राम ऐसा बनाया, आप देखो इसमें आपका कम कर्वेचर है, इसमें ज्यादा कर्वेचर है, तो दोनों के रेडियस डिफर कर सकते हैं, बिल्कुल। इसीलिए यहां पर दोनों, दोनों सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर अलग-अलग लिया गया है, ठीक है। चलो अब देखते हैं ये फॉर्मूला कैसे डिराइव हुआ है, है ना। सुनना ध्यान से, यहां पर इधर देखो आप लोग, मैं ले रहा हूं यहां पर एक कॉन्वेक्स लेंस ले रहा हूं मैं, ठीक है। आप कॉन्केव से भी डिराइव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अब देखो ध्यान से, यहां पर यह है आपका, ये है आपका ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। देखो ये आपका पहला सरफेस, ये आपका दूसरा सरफेस, ठीक है। ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस, ये पहला सरफेस है तो इसका जो सेंटर होगा वो यहां पर होगा C1। ये दूसरा सरफेस है, इसका सेंटर यहां होगा, ठीक है, this is your C2, clear, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, यहां पर, यहां पर ये आपका फर्स्ट सरफेस, ये आपका सेकंड सरफेस, क्लियर, ठीक है। चलो अब देखो, ये जो आपका लेंस है, इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, इसको मैंने बोला N2, clear है ना। थोड़ा नीचे लिख देता हूं, सही रहेगा। ये इसका है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N2, clear. और जो सराउंडिंग मीडियम है, है ना, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैंने N1 बोल दिया, ये भी N1, जो यहां मीडियम होगा यहां भी वही मीडियम होगा, ठीक है। अब देखो सुनो, अब मैं यहां पर पहले तो रे डायग्राम बना रहा हूं मैं, ठीक है, मतलब किसी ऑब्जेक्ट का इस लेंस के द्वारा इमेज कहां बनेगी वो देखते हैं, ठीक है। आओ देखो, ये लिया मैंने एक पॉइंट ऑब्जेक्ट, है ना, लिया मैंने यहां पर पॉइंट ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब देखो, पहले रिफ्रैक्शन इसके थ्रू होगा, फिर रिफ्रैक्शन इसके थ्रू होगा, है कि नहीं, ऑब्वियस ही बात है। पहले आपका होगा रेयरर टू डेंसर। अच्छा, अभी मैं मान लेता हूं कि ये रेयरर है और ये वाला डेंसर है, ठीक है, डेंसर, ऑब्वियस ही बात है, ये रेयरर है तो ये डेंसर ही होगा, है ना। चलो लिख देता हूं मैं डेंसर, ठीक है, ओके। नाउ तो रेयरर टू डेंसर, फिर डेंसर टू रेयरर, है कि नहीं, this is again rarer, okay. चलो आओ, अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, तो रे डायग्राम शुरू कर रहा हूं मैं, ध्यान दें। ये लिया मैंने इंसिडेंट रे, ठीक है। अब बताना, देख के यहां पर, यहां पर अगर देखना है कि बेंडिंग कैसी होगी, उसके लिए मुझे बनाना पड़ेगा नॉर्मल, है ना। तो नॉर्मल कैसे बनाएंगे, इस पॉइंट पर इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर से ज्वाइनिंग करेंगे। तो ये देखो, ये होगा ना आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब बताओ, rarer to denser bending towards the normal, हाँ है ना, ठीक है। अब देखो, टुवर्ड्स द नॉर्मल मतलब ऐसे बेंड होगी, ठीक। अब देखो, अगर ये वाला सरफेस नहीं होता तो ये रे सीधे जाती ना, तो इसको डॉटेड से शो कर देता हूं मैं, डॉटेड से। देखो, अगर ये वाला सरफेस नहीं होता तो यहीं पर बेंडिंग होकर के ये सीधे जाती, बोलो हाँ है ना, ठीक। चलो, लेकिन अब यहां पर भी एक सरफेस है तो यहां पर भी क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब रे ऑफ लाइट डेंसर से रेयरर में जा रही है, ठीक। तो अब यहां पर बेंडिंग कैसे होगी, उसके लिए यहां पर बनाएंगे नॉर्मल।
तो मैं नॉर्मल बना देता हूं ब्लू कलर से। ये देखो, इस पे नॉर्मल बनाना है तो इसके सेंटर से ज्वाइन करो, और इसका सेंटर कहां है, ये है, ये होगा ना आपका क्या, नॉर्मल। ठीक, अब बताओ देख के, denser to rarer bending away from the normal, जाना चाहिए उसको सीधा लेकिन नॉर्मल से दूर बेंड होगा, मतलब ऐसी बेंड हो जाएगी ना ये। ठीक, तो आप बताओ देख के यहां पर सुनो, यहां पर अगर मैं पहले सरफेस की बात करूं तो इसका ऑब्जेक्ट कौन होगा, ओ, और इसका इमेज कौन होगा, ये, दिस इज आई डैश मान लो। ठीक, अब जो इसका इमेज होगा वो इसके लिए ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा ना ये, लेकिन ये जो ऑब्जेक्ट होगा इसके लिए, सेकंड सरफेस के लिए, ये वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा, हाँ है ना। ठीक है, आप देखो यहां पर क्या कहानी होगी, यहां पर आपका ये ऐसे गया, ये देखो इस सरफेस के लिए ये वाला रे इंसिडेंट रे है, और इंसिडेंट रे को प्रोड्यूस करने पे जहां पर मीटिंग होती है उसे वर्चुअल ऑब्जेक्ट बोलते हैं ना हम लोग। ये मैंने बिल्कुल ray optics के आपके सेकंड वीडियो में ही बताया था मैंने कि व्हाट इज वर्चुअल ऑब्जेक्ट। ठीक है, और ये हम कहते हैं कि अगर मल्टीपल रिफ्रैक्शंस होंगे तो पहले का जो इमेज होगा वो दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा, फिर वो दूसरा वाला जो बनाएगा इमेज ना, that is our final image. Clear? ठीक है, तो अभी देखो ध्यान से सुनो, आप ये बताओ देख के यहां पर ये वाला जो सरफेस है, ये वाला सरफेस, ठीक है, इसके कारण जो रिफ्रैक्शन हुआ है वो ऐसा हुआ, अगर ये नहीं होता तो वो रे सीधे जाती, और एक रे आपको मालूम ही है कि ये सीधे ऐसी गई है, तो यहां पर मीटिंग होगी उसकी, तो अगर ये नहीं होता तो यहां मीटिंग होती, इमेज बनती। ठीक है, अब देखो क्योंकि यहां पर आपका एक और सरफेस है तो वो भी उसको क्या करेगा, बेंड करेगा अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो यहां पर वो बेंड कर दिया, तो यहां पर जाकर के फाइनल इमेज बनेगी आई। ठीक, तो सुनो, ये जो आपका सेकेंड सरफेस है इसके लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट कौन होगा, आई डैश, और इसके लिए इमेज कौन होगा, आई। आ रही है बात समझ में आपको? ठीक है, चलो, तो ये तो मैंने आपको दो सरफेस के थ्रू रिफ्रैक्शन बताया है ना। अब मैं फॉर्मूला डिराइव कर रहा हूं, ठीक है, देखो ध्यान से, फॉर्मूला डिराइव करने कर रहा हूं मैं, लेकिन इसको समझ, ये वाली चीज समझ में आपको तभी आएगी जब आप लोगों ने प्रीवियस के जो दो टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं, that is refraction through concave spherical surface और कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस, वो आपका क्लियर होना चाहिए। ठीक है, चलो अभी ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखना, पहले हम बात कर रहे हैं फ्रॉम सरफेस वन। देखो from surface one, from surface one, ठीक। अब देखो यहां पर ये जो आपका सरफेस वन है ये कॉन्वेक्स है, है कि नहीं? ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हो कॉन्वेक्स वाला रेयरर की तरफ है, ठीक है। अब बताओ फर्स्ट सरफेस में रिफ्रैक्शन कहां से कहां हो रहा है? रेयरर से डेंसर में हो रहा है, ठीक। तो रेयरर से डेंसर में हो रहा है मतलब वन से टू में हो रहा है, तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? ये मैंने कराया हुआ है relation between U, V and R का, ठीक है। अभी देखो इसका रेडियस कितना होगा? आर वन, और इसका रेडियस कितना होगा? Are to, है कि नहीं? ये वाला क्या होगा? We dash, ये क्या होगा आपका? यू, और ये वाला क्या होगा जो फाइनल इमेज है वो क्या होगा? वी, ठीक। अब देखो सुनो, पहले सरफेस की बात करें तो उसका रेडियस कितना है आपका? आर वन, इसका सेंटर ये है ना, तो उसका रेडियस कितना? आर वन, ठीक है। और इसका ऑब्जेक्ट कौन है? ओ, और इसका इमेज कौन है? I dash, ठीक। तो अब देखो हम बोल रहे हैं पहले सरफेस में जो रिफ्रैक्शन हो रहा है वो वन से टू में हो रहा है, तो फॉर्मूला कैसे लिखेंगे? N two minus N one upon radius कौन? आर वन। फिर एन टू के साथ आता है वी, तो इसके लिए वी कौन है? We dash, ये इमेज है, ठीक है, माइनस एन वन अपॉन यू, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है कि नहीं है? नाउ अब देखो इसको दिया इक्वेशन नंबर वन। अब देखो from surface to second surface की बात कर रहा हूं मैं। अब बताओ रिफ्रैक्शन कहां से कहां हो रहा है? डेंसर से रेयरर में हो रहा है, ठीक है, मतलब टू से वन में हो रहा है, हाँ है ना। तो यहां पर देखो टू से वन में हो रहा है तो फॉर्मूला क्या होगा? N one minus N two, N one minus N two upon आपका रेडियस क्या होगा इस वाले का? Are to होगा radius, R two equal to N one के नीचे कौन आएगा? जो पहले लिखा होता है उसके नीचे वी आता है, और इसका इमेज v है ना, v, ठीक है, फाइनल इमेज।
माइनस N2 के नीचे आता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और इसके लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कौन है, V डैश। भाई इस सरफेस के लिए ये ऑब्जेक्ट होगा ना, तो V डैश। ठीक है, क्लियर कहानी। चलो इसे दिया मैंने इक्वेशन नंबर टू। अब हम क्या करेंगे, दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे। देखो वन प्लस टू कर रहे हैं अपन, ध्यान देना आप लोग यहां पर, this plus this, N two minus N one upon R one plus N one minus N two upon R two. अब आप देखो ध्यान से, जब आप दोनों को ऐड करोगे तो यहां पर N two by V dash और minus N two by V dash cancel out, ठीक है, तो होगा बचेगा क्या, minus N one by U और plus N one by V, होगा ऐसा, ठीक है। चलो अब देखो यहां पर ध्यान से, यहां पर अगर तुम माइनस साइन कॉमन ले लो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, देखो N two minus N one upon R one minus of, minus common ले लिया तो अब यह भी हो जाएगा N two minus N one upon R two, clear, equal to, यहां पर आप देखो यहां पर क्या आएगा, एन वन कॉमन तो one upon V minus one upon U, clear, ठीक है। अब आप देखो N two minus N one common ले सकते हैं तो बचेगा one upon R one minus one upon R two, ठीक। अब देखो आओ जरा नेक्स्ट पेज में देखो, N two minus N one मैंने कॉमन ले लिया तो बचा one upon R one minus one upon R two equal to, देखो ध्यान से यहां पर N one into one upon V minus one upon U, clear, ठीक है। अब एन वन को यहां पर नीचे ला सकते हो क्या, N two minus N one upon N one into one upon R one minus one upon R two equal to one upon V minus one upon U, ठीक। अब देखो ध्यान से, मैं पहले इसको लिख दूं, चलेगा ना आप लोग को, one upon V minus one upon U, फिर इसको लिख रहा हूं मैं। अच्छा यहां देखो मैंने क्या कर दिया, क्या मैं इसको ऐसा भी कर सकता हूं, N two by N one minus N one by N one, one हो जाएगा, और ये one upon R one minus one upon R two. Clear? Now अब देखो मेरी बात को सुनना ध्यान से, अगर आपका इनिशियल ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होता है तो जो इमेज बनती है वो फोकल लेंथ पर बनती है, ठीक है। तो यहां पर अगर आपका ऐसा बोलूं मैं यहां पर एक second, if u is equal to infinity, मतलब ऑब्जेक्ट अगर रखा हो इंफिनिटी पर, then image is at infinity, sorry focal, image is at focus. तो यहां पर v कितना हो जाएगा आपका, f हो जाएगा। क्लियर? ये मालूम है ना आपको कि अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे हो तो इमेज कहां बनती है, फोकस से बनती है। तो u अगर आपका इंफिनिटी है तो v कितना होगा, f होगा। तो यहां देखो, इसको रिप्लेस करो इंफिनिटी से और इसको रिप्लेस करो f से, तो one upon f is minus one upon infinity equal to, अब देखो n two by n one को लिख सकते हो ना n two one minus one, one upon R one minus one upon R two, ठीक। वन अपॉन इंफिनिटी कितना, जीरो, तो one by F minus zero मतलब वन बाय एफ। तो अब तुम्हारे सामने फॉर्मूला आ रहा है one upon F is equal to, सुनो ये एन टू वन क्या है, ये टू क्या था, वो जो लेंस के अंदर ग्लास है, जो लेंस का जो ग्लास है उसका refractive index with respect to one, और वन मीडियम कौन था, सराउंडिंग मीडियम है ना, इधर और इधर ये सराउंडिंग मीडियम्स है। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, यहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ लेंस, ऐसा बेटर रहेगा बोलना, refractive index of lens with respect to surrounding medium ना, बेटर रहेगा बोलना, ठीक है। तो refractive index of material with respect to surrounding बोल दो, या फिर refractive index of lens with respect to surrounding बोल दो, है ना। मैं जान करके यहां पर ऐसा आपको बोलने के लिए बोल रहा हूं मैं, क्योंकि ये बहुत काम की चीज है। कभी-कभी ऐसा होता है कि लेंस को अगर आप पानी में डाल दो तो सराउंडिंग मीडियम क्या बन जाएगा, पानी बन जाएगा, ठीक है कि नहीं है। तो वहां पर क्या लेंगे, refractive index of lens with respect to water, है कि नहीं। तो मैं एक जनरल फॉर्मूला देना चाह रहा हूं आपको कि refractive index of lens with respect to surrounding हो जाएगा ये, ठीक है, माइनस वन और यहां पर आपका one upon R one minus one upon R two, ठीक, ये आपका फॉर्मूला हो गया। Is it clear? तो यहां पर मैं इसको लिख देता हूं, एन एल एस क्या है, refractive index of lens with respect to surrounding. Clear? ठीक है, चलो तो यहां पर जो मैंने आपको फॉर्मूला दिया था यहां पर भी आप कर सकते हो ऐसा। ये मीडियम दिया था मैंने आपको, सॉरी मटेरियल दिया था मैंने, इसको भी आप कर लो एल, है कि नहीं? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका simple formula, lens maker formula. ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, मतलब इस फॉर्मूले पे बहुत सारे एप्लीकेशंस आप लोग देखोगे लेंस का। ठीक है, तो एक काम करें आप लोग, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें, तो यहां पर अपना ये जो lens maker formula है ये ओवर होता है। ठीक है, तो अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा हम वहां पर lens formula को लेके बात करेंगे, that is one upon F equal to one upon V minus one upon U. ठीक है, फिर लेटर ऑन अपन बात करेंगे मैग्निफिकेशन। ठीक है, तो ऐसे करके अपने टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे, है ना। तो ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल magnet brains dot com पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं। वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया, ठीक है, तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है। ठीक है, तो बस अंत में ही कहूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कोई कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक जरूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल पाए। Thank you.